Good morning students, class fifth, subject science, chapter one का लास्ट पार्ट है स्टूडेंट्स ये। वेजिटेटिव प्रोपेगेशन, पौधों को उगाकर उनकी संख्या वृद्धि करना, उनमें प्रजनन उन्हें उगाकर ही किया जाता है स्टूडेंट। जैसे कि मान लीजिए उन्हें किस तरीके से हम उगाए, उगाते हैं, या तो देखिए एक स्वीट पोटैटो लेते हैं, एक शकरकंद को लेंगे, उसको आधा पानी में लगाएँगे और आधा उसको हवा में रहने देंगे। उसके बाद उसमें से छोटे-छोटे पौधे या बड के रूप में निकल आते हैं न्यू प्लांट्स, और वो फिर उसको जो है किसान खेत में लगा देते हैं। फिर इसी तरीके से वो पौधे उसमें से निकाल कर खेत में बो देते हैं और वो शकरकंद उसके नीचे बनना शुरू हो जाता है। फिर है फ्रॉम रूट्स, ये कुछ पौधे ऐसे होते हैं जो जड़ों, जब हम इनकी जड़ों को मिट्टी में लगा देते हैं और वो बढ़ने लगते हैं, जैसे कि sweet potato, dahlia, beetroot and turnip. Okay student. फिर है फ्रॉम अंडरग्राउंड स्टेम, ये वो प्रोपेगेशन है जिसके अंतर्गत क्या होता है, स्टेम को लगाया जाता है, यानी कि तने को मिट्टी के अंदर लगा दिया जाता है और वो इसी तरीके से बढ़ने लगते हैं, जैसे कि जिंजर और गार्लिक और अनियन, टर्मरिक और कॉर्न्स एंड पोटैटोज़। ये सब तने हैं स्टूडेंट्स, इनके तने लगाए जाते हैं, ना कि इनके बीज बोए जाते हैं। ओके, फिर आता है from stem cutting. Stem cutting यानी कि तनों को काट कर जब उनको लगा दिया जाता है फिर उसके नए पौधे बनने लगते हैं, जैसे कि शुगर कैन यानी गन्ने, गन्ने का बीज नहीं बोया जाता है, अगर उसको लगाने के लिए उसका तना ही काफ़ी होता है। और रोज़ और चाइना रोज़ और टमाटो, इनके तने अगर हम मिट्टी में लगा देंगे तो वो पौधे बन जाएँगे। फिर है फ्रॉम लीफ, कुछ पौधे ऐसे होते हैं जो अपनी पत्तियों से ही उग जाते हैं, जैसे कि मान लीजिए ये है, आ, उसकी पत्ती को अगर हम मिट्टी में डाल देंगे तो उसके चारों ओर से उसके पौधे निकलने लगते हैं और वो बढ़ने लगते हैं। फिर है प्लांट्स फ्रॉम स्पोर्स, कुछ पौधे ऐसे होते हैं लाइक मशरूम एंड मॉसेस और फर्न, इनमें छोटे-छोटे बीज जो होते हैं स्पोर्स टाइप के होते हैं, तो वो स्पोर्स जो होते हैं उन्हीं से उग जाते हैं पौधे, उसको सोरी कहा जाता है स्टूडेंट्स। फिर है एग्रीकल्चर, फिर है खेती। खेती किस प्रकार की जाती है, इंडिया जो है सेवेंटी नाइन परसेंट इंडिया में खेती होती है और इसकी इकोनॉमी इसी पर, इसी पर बेस्ड है स्टूडेंट्स।
क्या होता है? यानी कि खेती जो है इंडिया का बैकबोन है। The process of growing plants a large scale is called agriculture and और फ़ार्मिंग। क्या है इसमें क्रॉप, इसे बड़े पैमाने पर यदि हम बोलते हैं तो इसे क्रॉप कहते हैं, वैसे ये एग्रीकल्चर होती है। खेती दो प्रकार की होती है, खरीफ क्रॉप। खरीफ क्रॉप कौन सी होती है, यानी कि खरीफ की फ़सलें। ये ऑटम में बोई जाती हैं, ये होती हैं मानसून सीज़न में। और ये कब से कब तक बोई जाती हैं स्टूडेंट? सितंबर से लेकर अक्टूबर तक ये फ़सलें उगाई जाती हैं। इसके अंतर्गत आती है राइस, चावल, मक्का, बाजरा, रागी और सोयाबीन और ग्राउंड नट और कॉटन। ये सब खरीफ की फ़सलें हैं। और सेकंड टाइप है फ़सल का रबी की फ़सल। रबी की फ़सल जो है कब से कब तक बोई जाती है? मार्च से अप्रैल तक ये फ़सल बोई जाती है। और इसके अंतर्गत आती है गेहूँ, बार्ले यानी कि ज्वार, mustard and green peas are some of the major rabi types of crop that grow in India. India के अंतर्गत जो रबी की फ़सल है उसके अंतर्गत आती है गेहूँ, ज्वार और सरसों और हरी मटर। फिर है स्टेज इन एग्रीकल्चर यानी कि खेती के चरण। खेती के चरण क्या क्या हैं स्टूडेंट्स? सबसे पहले इसमें खेती में हम क्या करते हैं, जो किसान लोग होते हैं अपने खेत में क्या करते हैं, वो प्लफिंग करते हैं, यानी कि उसको जोतते हैं। जोतने का अर्थ होता है वो ट्रैक्टर से या फिर हल के द्वारा उसकी खुदाई करते हैं, मिट्टी को फ्लफी से यानी कि कर देते हैं हल्का बहुत ही। और levelling, the field surface also important even after ploughing big lumps remain in the field, these are the crushed by. फिर क्या होता है, मिट्टी को लकड़ी के या फिर लोहे के या ट्रैक्टर के द्वारा मिट्टी को क्रश किया जाता है स्टूडेंट्स। और इसके आफ्टर होता है सोविंग यानी कि बुआई। दिस प्रोसेस प्लांटिंग सीड, अच्छी क्वालिटी के जो सीड हैं फिर उसको बो देते हैं मिट्टी के अंदर अपने खेत में किसान, और फिर उसमें लगा देते हैं फर्टिलाइज़र यानी खाद और उर्वरक, ताकि मिट्टी अच्छी उपज दे सके और पौधे अच्छे से ग्रोथ कर सकें। फिर होता है इरिगेशन यानी कि सिंचाई। फिर सिंचाई की जाती है फ़सलों की, जिस यानी कि जितना उन्हें पानी चाहिए होता है, उसी हिसाब से उनकी सिंचाई होती है ट्यूबवेल्स के द्वारा या कैनल्स के द्वारा। और फिर क्या होता है स्टूडेंट्स, हार्वेस्टिंग, यानी कि हाँ क्रॉप्स में क्रॉप्स में प्रोटेक्ट करता है क्या चीज़, पेस्टिसाइड से और इंसेक्टिसाइड से क्या बचाते हैं। फिर ये चीज़ें दोनों, ये कीटों को मारने के लिए फार्मर्स अपने खेतों में लगा दिया जा, लगा देते हैं। फिर होता है हार्वेस्टिंग, यानी कि कटाई। फिर जब वो फसल तैयार हो जाती है बैसाखी या पोंगल के वक्त में, फिर उसको वो कट, काट देते हैं। फसल को काटने के बाद फिर क्या होता है, उसको स्टोर करके रख दिया जाता है, मॉइस्चर से बचाकर और इन्वायरमेंट के हिसाब से उसको वो स्टोर कर लेते हैं। ये पूरा मेथड था, यानी कि पूरे चरण थे किसके, खेती के। Okay students, you read your chapter your own and if you any question about this chapter you ask me, I can solve that. Thank you students.